प्रश्न एक, निम्नलिखित संख्याओं की दो से विभाज्यता की जांच कीजिए। प्रश्न एक का पहला है दो हजार पाँच सौ पैंतालीस, दूसरा है छः लाख अंठानवे हजार सात सौ साठ, तीसरा है छप्पन लाख अठहत्तर हजार नौ सौ पाँच, चौथा है पाँच लाख चौवन हजार चार सौ तैंतीस, पांचवा है एक लाख उनहत्तर हजार आठ सौ छियासी। ठीक है, तो ये सब संख्याओं का दो से विभाज्यता की जांच करना है। तो दो से विभाज्यता की का नियम क्या कहता है? यदि किसी संख्या का इकाई अंक शून्य दो चार छः आठ हो, शून्य दो चार छः आठ में से कोई एक अंक भी हो तो उसको क्या कहते हैं? वह संख्या दो से विभाज्य होगा। तो इकाई अंक में देखना है बस। देखिए, इकाई संख्या का इकाई अंक में अगर शून्य रहे, दो रहे, चार रहे, छः रहे या आठ रहे, तभी वह संख्या दो से विभाज्य होगा। तो इकाई अंक में क्या है यहाँ पे? पाँच है। तो इकाई अंक में क्या क्या रहना चाहिए? शून्य, दो, चार, छः, आठ, ये सब रहना चाहिए इकाई अंक में, तभी वह संख्या दो से विभाज्य होगा। तो ये दो से विभाज्य नहीं है, ठीक है, तो इसको काट देंगे। ये दो से विभाज्य नहीं है क्योंकि इकाई अंक पे पाँच है, पाँच दो से नहीं कटता है, ठीक है, इकाई अंक पे पाँच है, पाँच क्या है? दो से नहीं कटता है, इसका मतलब ये संख्या भी दो से नहीं कटेगा। अब देखिए दूसरा में इकाई अंक शून्य है, तो शून्य शून्य किसी भी संख्या के साथ होगा तो दो से विभाज्य होगा। जैसे दस, दस दो से विभाज्य होता है, बीस, ठीक है, तो शून्य अगर इकाई अंक पे है तो वह दो से विभाज्य होगा, क्योंकि शून्य के साथ कोई भी संख्या अगर ले लेते हैं, मान लेते हैं दस, देखिए यहाँ पे साठ है तो साठ दो से कट जाता है। अगर शून्य के पहले एक है तो दस हो जाएगा, दस भी दो से कटता है, बीस भी दो से कटता है, तीस, तीस भी दो से कटता है। इसका मतलब शून्य अगर इकाई अंक पे होगा तो वह संख्या भी दो से कट जाएगा, ठीक है, तो ये संख्या दो से विभाज्य होगा क्योंकि इकाई अंक पे शून्य है। अब देखिए इकाई अंक पे पाँच है, पाँच दो से नहीं कटता है, इसका मतलब ये यह संख्या भी दो से नहीं कटेगा, तो इसको काट दिए। अब इकाई अंक पे तीन है, तीन देखिए दो से नहीं कटता है, इसका मतलब यह संख्या भी तीन, ये दो से नहीं कटेगा, क्योंकि इकाई अंक पे जो अंक होना चाहिए वह दो से विभाज्य होना चाहिए। जैसे यहाँ पे शून्य तो दो से नहीं कटता है, लेकिन शून्य के बगल में जो भी रहेगा, जैसे यहाँ पे छः है तो साठ दो से कट जाता है, ठीक है, इसका मतलब यह पूरा संख्या दो से कट जाएगा। अब देखिए छः है, छः दो से कट जाता है, इकाई अंक पे क्या है, छः है, छः दो से कट जाता है, इसका मतलब यह संख्या भी दो से कट जाएगा। तो शून्य, ये दो से विभाज्य संख्या कौन कौन हुआ, एक हुआ दूसरा, एक हुआ पांचवा। तो ये दोनों संख्या दो से विभाज्य होगा क्योंकि इकाई अंक पे शून्य है और इकाई अंक पे यहाँ पे छः है। तो इसका उत्तर में लिखेंगे दूसरा कॉमा पांचवा। दूसरा और पांचवा क्या है, दो से विभाज्य संख्याएं हैं। ये देखिए दूसरा और पांचवा। प्रश्न दो, निम्नांकित संख्याओं की तीन से विभाज्यता की जांच कीजिए। तो पहला में है पाँच सौ नौ, दूसरा में है दो सौ चौरानवे, तीसरा है बहत्तर हजार नौ सौ अंठानवे, चौथा में है बारह लाख चौंतीस हजार पाँच सौ सड़सठ, पांचवा है सात लाख पैंसठ हजार चार सौ बत्तीस। तो इन सब संख्याओं को तीन से विभाज्यता की जांच करना है। तो तीन से विभाज्यता का नियम क्या कहता है, अगर किसी संख्या का अंकों का योगफल अगर तीन से विभाज्य है तो वह संख्या भी तीन से विभाज्य होगा। तो देखिए अंकों को जोड़ करके देखेंगे, नौ पाँच चौदह, चौदह तीन से नहीं कटता। देखिए ये तीनों अंकों को जोड़ेंगे तो नौ पाँच कितना आएगा, चौदह, चौदह तीन से नहीं कटता है, इसका मतलब यह संख्या भी तीन से नहीं कटेगा। इसमें देखिए सभी अंकों को जोड़ करके देखना है, तीन से विभाज्यता का जांच करने के लिए सभी अंकों को जोड़ करके देखना है संख्या का। तो नौ दो ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, देखिए ये तीनों को जोड़ने पे नौ दो ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह तीन से कट जाता है। देखिए जोड़ने पे पंद्रह आया और पंद्रह तीन से कट जाता है, इसका मतलब यह संख्या भी तीन से कट जाएगा। अब इसको जोड़ते हैं, सात दो नौ, नौ नौ अठारह, अठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस आठ पैंतीस, ठीक है, तो पैंतीस आ गया, तो पैंतीस तीन से नहीं कटता है, पैंतीस तीन के पहाड़ा में नहीं आता है, यानी पैंतीस तीन से नहीं कटेगा। इसको पूरा जोड़ने पे कितना आया, सात दो नौ, नौ नौ अठारह, अठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस आठ पैंतीस, पैंतीस तीन से नहीं कटता है, इसका मतलब यह संख्या भी तीन से नहीं कटेगा। अब इसको जोड़ करके देखते हैं, दो एक तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन से नहीं कटता है, इसका मतलब यह संख्या भी तीन से नहीं कटेगा। अब इसको जोड़ करके देख लेते हैं, सात छः तेरह, तेरह पाँच अठारह, अठारह चार बाईस, बाईस तीन पच्चीस, पच्चीस दो सत्ताईस, सत्ताईस तीन से कट जाता है, तो यह संख्या भी तीन से कट जाएगा। तो इसका उत्तर हो गया, तो तीन से कौन कौन संख्या विभाज्य है, एक दूसरा एक पांचवा, तो इसका आंसर हो गया दूसरा कॉमा पांचवा।